बेशर्मी, बेहयाई, थेथरई, लथेरई, चिरकुटई, चुरकटई, निचकटई, फरकटई, इस तरह के तमाम शब्दों की अब इतनी क्षमता नहीं रह गई है कि ये सब मिलकर भी भारत की वर्तमान लोकतांत्रिक व्यवस्था को परिलक्षित कर सके। जी हाँ, वैसे तो मोदी सरकार काफी सालों से लोकतांत्रिक मूल्यों को गिराने की नई नई सीमाएं रोजाना बताती जा रही है, लेकिन हाल फिलहाल में जो अदानी का मामला सामने आया है उसे लेकर मोदी सरकार ने और खुद प्रधानमंत्री मोदी ने जिस तरह का रवैया अपनाया है, सच कह रहा हूं, उस स्थिति को बयां करने के लिए मेरे पास कोई शब्दावली नहीं बची है। और आज तो और भी गजब हो गया है। भारतीय लोकतंत्र में एक नई परंपरा की शुरुआत कर दी गई है। इस मामले पर विस्तार से बात करेंगे। इसके साथ ही बात करेंगे शारीरिक शोषण की शिकायत को लेकर दिल्ली पुलिस द्वारा Rahul Gandhi को दिए गए नोटिस के बारे में। बात कर्नाटक की भी करेंगे, जहां पर भाजपा का रथवा अटक गया है और अटकाने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद BJP के कार्यकर्ता ही है। मामला बड़ा दिलचस्प है, ध्यान से देखिएगा। इसके साथ ही बात करेंगे कि सोना चांदी लूटल जाए और कोयला पर छापा पड़े। आप में से बहुत सारे लोग लगातार मैसेज कर रहे थे कि आपने जो मोबाइल नंबर दिया है UPI करने के लिए, उसमें पेमेंट नहीं हो रहा है। मामला यह है कि एक तरफ तो बड़े बड़े धन्ना सेठ अरबों खरबों रुपया लूट कर देश से बाहर भाग जा रहे हैं और हम जैसे स्वतंत्र पत्रकार जब जनता से आर्थिक सहायता ले रहे हैं तो हमारा बैंक खाता फ्रीज कर दिया जा रहा है। बात यूपी के बिजली कर्मचारियों के प्रचंड धरना प्रदर्शन की भी करेंगे, क्योंकि यूपी के ऊर्जा मंत्री ने कहा है, धमकी दी है कि बिजली सप्लाई में यदि बाधा आई तो कर्मचारियों को पाताल से ढूंढ कर लाएंगे। तो इससे पहले कि मंत्री जी पाताल की ओर प्रस्थान करें, आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिएगा, तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा जरूर दबाइएगा। इसके साथ ही आपको हमारा काम पसंद आए और हो सके तो इस क्यूआर कोड या फिर इस मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमारी आर्थिक सहायता करें, ताकि देश को गोदी मीडिया के जहर से बचाया जा सके और आपका मीडिया मजबूत हो जो आपके मुद्दों पर बात करे। सबसे पहले रामराज्य की इस शर्मनाक खबर को देखिए। कौशाम्बी में 16 साल की एक युवती इंटरमीडिएट की परीक्षा में फेल होने के डर से फांसी लगा लेती है। एक प्राइवेट हॉस्पिटल में उसकी मौत हो जाती है, लेकिन लड़की का भाई जब अस्पताल से शव को ले जाने के लिए शव वाहन की मांग करता है तो अस्पताल वाले मना कर देते हैं। मजबूरन भाई को अपनी बाइक पर ही बहन की लाश को उठाकर 5 किलोमीटर दूर थाने तक लेकर जाना पड़ता है। वहां सुसाइड की मौत की खबर देता है और अस्पताल की शिकायत भी करता है। इंटरमीडिएट की परीक्षा में फेल हो जाना क्या इतना बड़ा गुनाह है या इतनी बड़ी समस्या है कि उसके लिए जिंदगी दांव पर लगा दी जाए? असल में यह समस्या बड़ी नहीं है, लेकिन हमारे कुंठित समाज ने इसे बड़ा बना दिया है। किसी परीक्षा में फेल हो जाना जिंदगी में फेल हो जाना नहीं होता है। इस घटना में शर्म करने वाली दो चीजें हैं। पहली तो यह है कि हमारी सामाजिक व्यवस्था और परिवार के लोगों ने उस बिटिया के मन में परीक्षा में फेल होने का इतना डर कैसे पैदा कर दिया। और दूसरी बात यह है कि विश्वगुरु भारत के रामराज्य में यदि एक सौ वाहन भी ना मिल पाता हो तो काहे का विश्वगुरु और काहे का रामराज्य। लेकिन आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, बहुत तेजी से सरपट दौड़ रहा है हमारे देश का विकास। यकीन ना हो तो कोई भी हिंदी भाषी अखबार उठाकर देख लीजिए, उसके बाद भी यकीन ना हो तो गोदी मीडिया का चैनल देख लीजिए।
अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सोना चांदी लूटल जाए और कोयला पर छापा पड़े। जी हाँ, एक तरफ तो बड़े बड़े धन्ना सेठ लोग देश को अरबों खरबों का चूना लगाकर विदेश भाग जा रहे हैं। देश की सरकार खुद ही लाखों करोड़ रुपए का धन्ना सेठों का कर्जा माफ कर दे रही है। भारत के राष्ट्रीय सेठ gautam_adani दुनिया का कथित रूप से सबसे बड़ा फ्रॉड करने का आरोप लगता है इनके ऊपर, लेकिन सरकार न सिर्फ उनके कंधों पर हाथ रखे हुए दिखती है बल्कि उनसे एक कदम आगे चल रही है और मोदी सरकार की हरकतें बता रही है कि वो कहना चाहती है कि तुम्हें मेरे सेठ तक पहुंचने से पहले मेरी लाश से गुजरना पड़ेगा। अडानी मामले का खुलासा हुए महीनों बीत चुके हैं, जांच फांच तो बहुत दूर की बात है, ब्रह्मांड के सबसे बड़े नेताजी नाम तक नहीं ले पा रहे हैं। हिंडनबर्ग ने जब इनके फ्रॉड का खुलासा किया तो वो भारत पर हमला हो गया। इसके बाद भारत के ही इंडियन एक्सप्रेस ने खुलासा कर दिया। बताया जा रहा है कि यह खुलासा और भी बड़ा है और चिंताजनक है क्योंकि भारत की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। इस खुलासे में अडानी ग्रुप का एक और बहुत बड़ा झूठ पकड़ा गया है। हिंडनबर्ग को जवाब देते हुए अडानी ग्रुप ने कहा था कि gautam_adani के भाई विनोद अडानी का बिजनेस से कहीं कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अब खुलासा हुआ है कि कई बड़ी बड़ी सीमेंट कंपनियां देख रहा है ना विनोद की ही हैं। बहुत ज्यादा आंकड़ों में न जाते हुए मैं आपको सीधा सीधा आसान भाषा में बता देता हूं। मामला यह सामने आया है कि भारत की सुरक्षा से संबंधित जो साजो सामान बनाया जाता है उसमें जिस कंपनी का पैसा लगा है उसका संबंध gautam_adani ग्रुप से है और उस कंपनी में पैसा कहां से आ रहा है यह भारत सरकार को मालूम नहीं है। अब बताइए, जो मामला देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ हो, क्या उस पर भी एक तथाकथित दुनिया की सबसे बड़ी राष्ट्रभक्त पार्टी की सरकार को जांच नहीं करवानी चाहिए? क्या उसे हिसाब किताब नहीं रखना चाहिए कि उस कंपनी में पैसा कहां से आ रहा है? आप में से बहुत सारे लोग लगातार शिकायत कर रहे थे कि आपने UPI के माध्यम से आर्थिक सहायता करने के लिए जो मोबाइल नंबर दिया है या फिर जो क्यूआर कोड दिया है वो काम नहीं कर रहा है। बाद में हमें दूसरा देना पड़ा था, हालांकि मोबाइल नंबर अभी हमने दूसरा नहीं दिया। यानी कि आपकी शिकायत थी कि पेमेंट नहीं हो पा रही है। कुछ दिन के बाद बैंक वालों ने फोन करके बताया कि आपका अकाउंट फ्रीज कर दिया गया है। हमने पूछा कहा है भैया, हमने कौन सा बड़ा कांड कर दिया? तो बताया गया कि आपके अकाउंट में सस्पिशियस ट्रांजैक्शन हो रहा था, यानी संदिग्ध लेन देन हो रहा था। हमने कहा इसका मतलब क्या है? तो पता चला कि हमारे दर्शक यानी आप लोग, यानी इस देश की जनता जो हमें समर्थन के रूप में एक रुपया, दो रुपया, पांच रुपया, दस रुपया, बीस रुपया, दो सौ, पांच सौ, हजार रुपया जो भी लोग अपनी इच्छा अनुसार दे रहे हैं, ये ट्रांजैक्शन बैंक को संदिग्ध नजर आया और उसने हमारा अकाउंट फ्रीज कर दिया। इतना ही नहीं, हमें पता भी नहीं चला कि रखे रखे कब हमारा एटीएम कार्डो ब्लॉक हो गया है। हालांकि लिखित एप्लीकेशन देने के बाद बैंक ने अकाउंट तो ठीक कर दिया, लेकिन अभी भी शायद UPI ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो सोचने वाली बात यह है कि आम आदमी के लिए इतनी ज्यादा सख्ती है कि खाते में यदि छोटा छोटा ट्रांजैक्शन हो रहा है तो बताइए कि कहां से हो रहा है, नहीं तो खाता ही फ्रीज कर दिया जाएगा, लिखकर एप्लीकेशन देना पड़ेगा। और बड़े बड़े धन्ना सेठों की कंपनियों में लाखों करोड़ों रुपए कौन लगा रहा है, इसका कोई ब्यौरा हमारी सरकार के पास नहीं है, हमारे सिस्टम के पास नहीं है। हमारी व्यवस्था वहां फेल हो जाती है, मर जाती है। सारे विपक्षी पार्टियां एक साथ होकर जेपीसी बनाने की मांग कर रही हैं, लेकिन सरकार कान में कड़ुआ तेल डालकर सो रही है। संसद में Rahul Gandhi ने अडानी और मोदी को लेकर भाषण दिया तो उनके भाषण का ज्यादातर हिस्सा काट दिया गया। दो सौ से अधिक सांसद जब ईडी ऑफिस जाना चाहते थे तो पुलिस ने उन्हें रोक दिया। दोबारा Rahul Gandhi संसद में आकर अडानी मामले की जांच की बात न उठाएं, इससे बचने के लिए BJP के सांसदों ने दूसरा ही राग अलापना शुरू कर दिया।
कहने लगे कि पहले लंदन में जो बोलकर आए थे उसके लिए माफी मांगो, क्या बोलकर आए थे ये तो बताओ, और जो लंदन में बोलकर आए क्या वो गलत है। लंदन में जाकर Rahul Gandhi ने कहा था कि जब हम संसद में बोलना चाहते हैं तो माइकवा ऑफ कर दिया जाता है, लेकिन आज तो उससे भी बड़ा खेल हो गया। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने लिखा है कि Rahul Gandhi ने लोकसभा में बोलने के लिए वक्त मांगा तो सत्ता पक्ष ने नारेबाजी शुरू कर दी। जब दूसरी तरफ से नारे लगने लगे कि Rahul Gandhi को बोलने दो, Rahul Gandhi को बोलने दो, तो स्पीकर मुस्कुराए और संसद टीवी ने लोकसभा कार्यवाही को म्यूट कर दिया। सोच कर देखिए, संसद टीवी को म्यूट कर दिया गया जो संसद की कार्यवाही को जनता के बीच परोसता है। लोकतंत्र ऐसे कमजोर हो रहा है, यही बात लिखी है सुप्रिया श्रीनेत ने। कांग्रेस ने ट्वीट किया है कि पार्लियामेंट म्यूटेड। Rahul Gandhi ने लंदन वाले इंटरव्यू में यही तो कहा था कि भारत में मोदी सरकार विपक्ष की आवाज को पूरी तरह से दबाने में लगी हुई है, जनता की बात सुनी नहीं जा रही है। याद करिए, क्या भारतीय इतिहास में आपको कभी याद है कि संसद टीवी की आवाज गायब कर दी गई हो? संसद टीवी नया नया बना है, पहले लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी हुआ करता था, दो चैनल हुआ करते थे, विस्तारित कार्यक्रम हुआ करता था, ज्यादा लोग काम किया करते थे, लेकिन पूरी व्यवस्था क्या चल रही है, सिकोड़ने वाली, जनता के बीच कम से कम चीजें पहुंचानी है। पत्रकार कृष्णकांत लिखते हैं कि राजीव गांधी पर आरोप लगे तो जेपीसी गठित की गई, नरसिंह राव सरकार पर बैंकिंग घोटाले के आरोप लगे तो जेपीसी गठित की गई, अटल सरकार में स्टॉक मार्केट घोटाला सामने आया तो जेपीसी गठित की गई, मनमोहन सरकार पर टू जी घोटाला का आरोप लगा तो जेपीसी गठित की गई। ये अकेले बड़का ईमानदार हैं जो घोटाला भी करते हैं और जांच भी नहीं होने देते। सवाल फिर से वही है, ये कौन सी ईमानदारी है कि बेईमानी के आरोपों की जांच नहीं होने देंगे। वैसे अब कांग्रेस ने भी नहले पे दहला देना शुरू कर दिया है। कुछ दिन पहले BJP सांसद निशिकांत दुबे Rahul Gandhi के खिलाफ प्रिविलेज मोशन की मांग कर रहे थे और कह रहे थे कि उन्होंने प्रधानमंत्री के बारे में गलत बयानी की है, आपत्तिजनक शब्दावली का प्रयोग किया है, उनका अपमान किया है, इसलिए Rahul Gandhi की संसद सदस्यता जानी चाहिए। लेकिन अब वही मांग कांग्रेस ने कर दी है। कांग्रेस का कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी ने सदन में Rahul Gandhi और सोनिया गांधी को लेकर अपमानजनक बातें कही थी। आपको याद ही होगा, प्रधानमंत्री ने पूछा था कि Rahul Gandhi नेहरू का सरनेम क्यों नहीं लगाते हैं। तो देखते जाइए आगे आगे होता है क्या। वहीं जनता के बीच अब मोदी सरकार को लेकर, प्रधानमंत्री मोदी को लेकर एक नया संदेह पैदा होने लगा है और वो संदेह है पीएम केयर्स फंड को लेकर। याद करिए, पीएम केयर्स फंड कब बना था? संभवतः मार्च 2020 में, जब कोरोना पीक पर आया था, नया नया कोरोना आया था, उसी वक्त पीएम केयर्स फंड बनाया गया था और देश की जनता से अपील किया गया था कि देश हित में लोगों की जान बचाने के लिए, लोगों के इलाज के लिए इस पीएम केयर फंड में दान करिए। लोगों ने दिल खोलकर दान भी किया था, बड़ी बड़ी कंपनियों ने करोड़ों करोड़ों रुपया दान, दान किया था, छोटे छोटे लोगों ने भी दान किया था अपनी अपनी जेब काट कर। लेकिन अब लोगों के बीच ये संदेह पैदा हो रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जिस वक्त पीएम केयर्स फंड बना था उसी वक्त उसी वक्त अदानी की कंपनी जोरों से ऊपर बढ़ रही थी, उनके शेयर जोरों से बढ़ रहे थे। तो ऐसा क्या हो गया कि जब पूरी दुनिया बंद थी तो अदानी साहब इतना जोर से पैसा कमा रहे थे। अब लोग पूछ रहे हैं कि चूंकि पीएम केयर्स फंड में पैसा कितना आया, कहां गया, सरकार ये नहीं बता रही है। और दूसरी तरफ अडानी की कंपनियों में पैसा कहां से आ रहा था, कौन इतना पैसा लगा रहा था, उसकी खबर भी नहीं मिल रही है। उनके पैसे का स्रोत क्या है वो भी नहीं मिल रहा है। तो लोग ये संदेह पैदा कर रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि पीएम केयर्स के नाम पर भारत की जनता से पैसा लिया गया और उसे अडानी की कंपनियों में लगा दिया गया। क्या ऐसा भी हो सकता है? हम किसी पर कोई आरोप नहीं लगा रहे हैं, I am just पूछिंग कि क्या यह भी हो सकता है कि जनता से भारत की भलाई के लिए, भारत की जनता की भलाई के लिए पैसा मांगा गया, मदद मांगी गई, देश के नाम पर प्रधानमंत्री ने मांगा और बाद में उस पैसे को अडानी की कंपनियों में लगा दिया गया। ये जनता की बात है, हम कुछ नहीं कह रहा हूं। अब पहले यूपी के कर्मचारियों की बात कर लेते हैं, फिर बात करेंगे दिल्ली पुलिस द्वारा Rahul Gandhi को शारीरिक शोषण की शिकायत वाली नोटिस की। उत्तर प्रदेश में लाखों बिजली कर्मचारी हड़ताल पर हैं। खबर है कि 20 से अधिक लोगों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। कई जिलों में बिजली कटौती की समस्याएं सामने आ रही हैं। खबर यह भी है कि 12 संविदा कर्मियों को नौकरी से निकाल भी दिया गया है और 40 नए संविदा कर्मियों की नियुक्ति को निर्देश दे दिया गया है। सैकड़ों फीडर ब्रेकडाउन में आ चुके हैं। विद्युत सप्लाई की समस्या बढ़ती जा रही है। इन कर्मचारियों की कई सारी मांग है, उनमें प्रमुख मांग है निजीकरण को लेकर। सरकार अलग अलग तरीके से छोटे छोटे निजीकरण करना चाहती है, जिसे लेकर विद्युत कर्मचारी तीन दिनों के लिए हड़ताल पर चले गए हैं। इन कर्मचारियों का कई साल का बोनस भी बकाया है। हाल ही में आपने सुना होगा कि यूपी सरकार ने अडानी की कंपनी से जो मीटर लगाने का अनुबंध किया था उसे तोड़ दिया गया। वजह थी कि अडानी साहब की कंपनी ये मीटर कई गुना ज्यादा दाम में दे रही थी। कर्मचारियों की यह भी मांग है कि फिजूल खर्ची रोकने के लिए ये जो पच्चीस हजार करोड़ का मीटर लगाया जा रहा है इसे रद्द कर दिया जाए। दैनिक भास्कर के अनुसार और भी कई सारी मांगें इसमें छपी हैं, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। वहीं जो उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री हैं उन्होंने धमकी दी है कि हड़ताल करने वालों को एस्मा और एनएसए लगा दिया जाएगा। अब धमकी यह भी दी गई है कि बिजली सप्लाई में बाधा आई तो कर्मचारियों को पाताल से ढूंढ कर लाएंगे। यानी कि एक बात तो कंफर्म है कि यूपी के ऊर्जा मंत्री को पाताल का पता मालूम है। आप में से जिसका भी सामान पाताल में खोया हो जाकर पूछ लीजिएगा। अपनी भारत जोड़ो यात्रा के दौरान Rahul Gandhi ने यह बयान दिया था कि यात्रा के दौरान बहुत सारी महिलाएं उनसे मिली और उनसे मिलकर शारीरिक शोषण की शिकायत की थी। इस पर दिल्ली पुलिस ने Rahul Gandhi को नोटिस भेजकर पूछा है कि उन महिलाओं के बारे में बताइए जिन्होंने आपसे शारीरिक शोषण की शिकायत की थी। अब दिल्ली पुलिस Rahul Gandhi से पूछना चाहती है कि उन विक्टिम्स की डिटेल हमें दीजिए ताकि हम उन्हें सिक्योरिटी दे सकें। ये सुनकर दिल गदगद हो गया। हमारे देश की पुलिस कितनी सक्रिय है, महिलाओं को सिक्योरिटी देने में पता पूछ पूछ के सिक्योरिटी दी जा रही है। सुनने में कितना अच्छा लग रहा है ना, लेकिन याद करिए ये वही दिल्ली है जहां महिलाओं की सुरक्षा का क्या हाल है ये बताने की जरूरत नहीं है। कहीं सरेआम महिलाओं को गाड़ी के नीचे कई किलोमीटर तक रौंद दिया जाता है और बाद में उसी महिला के का चरित्र हनन भी किया जाता है। दिल्ली महिलाओं के लिए कितनी सुरक्षित है और पूरा देश महिलाओं के लिए कितना सुरक्षित हो गया है ये बताने की जरूरत नहीं है। मगर फिर भी कोई विपक्ष का नेता ये कैसे कह देगा कि विश्वगुरु भारत में महिलाओं का शारीरिक शोषण हो रहा है। वहीं कर्नाटक से खबर आई है कि वहां के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के बड़े नेता बी एस येदियुरप्पा, जो कि आने वाले विधानसभा चुनाव के प्रचार कर रहे थे BJP के लिए, उनके चुनावी रथ को उन्हीं के कार्यकर्ताओं ने रोक दिया और उनकी कार को चारों तरफ से घेर लिया। इसके साथ ही येदियुरप्पा को मजबूर कर दिया गया प्रचार रोक देने पर, यानी कि प्रचार रद्द कर दिया गया। वे लोग नारेबाजी करने लगे कि BJP विधायक एमपी कुमारस्वामी को विधानसभा टिकट नहीं मिलना चाहिए। कुल मिलाकर दिमाग पर बहुत जोर लगाने की जरूरत नहीं है। मामला यहां पर आपसी द्वंद्व का है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के भीतर अंदरूनी कलह अब सबके सामने आने लगी है। हालांकि इसका अंदेशा बहुत पहले से लगाया जा रहा था, लेकिन इस तरह की खबरें BJP को और गहरे संकट में डाल सकती हैं कर्नाटक में, क्योंकि वहां भाजपा की हालत बद से बदतर पहले से ही मानी जा रही है। ऐसे में यदि अंदरूनी कलह इस तरह से बाहर आती रहेगी तो नुकसान और बड़ा हो सकता है। फिलहाल यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।